नमस्कार दोस्तों दोस्तों आपका स्वागत है हमारे इस एपिसोड में। दोस्तों पिछले वीडियो में हमने आपको बताया था कि फेसबुक में कैसे अपना ग्रुप मोबाइल के द्वारा बनाते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि फेसबुक का कोई भी ग्रुप को डिलीट कैसे किया जाता है, कैसे प्रॉपर तरीके से डिलीट किया जाता है। तो दोस्तों आप मोबाइल में अपने फेसबुक के आइकन में क्लिक करिए और टॉप में जो थ्री हॉरिजॉन्टल लाइन है यहाँ पर फिर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद नीचे जो ग्रुप्स का ऑप्शन है दोस्तों, ग्रुप्स में आइए और जिस ग्रुप को डिलीट करना है दोस्तों उस ग्रुप्स को आप सेलेक्ट कर लीजिए। लेकिन इसके लिए सबसे पहले इंश्योर करिए ऊपर ग्रुप्स वाला टैब आपका सिलेक्टेड है, तभी ये ग्रुप्स आपको दिखाएंगे। तो चूँकि ये टेस्ट ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स हमने बनाया था तो हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। दोस्तों इसके बाद सेलेक्ट करने के बाद आपको जितने भी मेंबर्स इसमें बने हैं उनको एक एक करके डिलीट करना होगा, तभी ये परमानेंटली डिलीट होगा। तो दोस्तों सबसे ऊपर जो आपको सर्च के राइट में आई का बटन आ रहा है उसमें आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप देख रहे होंगे जहां पर दोस्तों ये मेंबर्स लिखा हुआ है, इस मेंबर्स में आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपको ये मेंबर्स जितने भी मेंबर्स हैं उसके आगे तीन डॉट डॉट बटन दिए हुए हैं, वहाँ पे आप क्लिक करके रिमूव मेंबर्स आपको दिख रहा होगा, इनको आपको रिमूव कर देना है। फ्रेंड्स अगर आपका ग्रुप छोटा है तो आप बड़े आसानी से इस तरह रिमूव कर सकते हैं। अगर आपका ग्रुप बड़ा है तो आपको इसको रिमूव करने में काफ़ी परेशानी हो सकती है। दोस्तों इसको इस प्रकार से एक एक मेंबर्स को डिलीट करना इसलिए ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि यदि आप ऐसा नहीं करते हैं और आप अपने आप ही इस ग्रुप को छोड़ते हैं तो आपको दोस्तों ये जब ग्रुप को डिलीट करने के लिए आप जाएंगे तो किसी दूसरे को ये एडमिन बनाने के लिए फ्रेंड्स कहेगा। तो इस प्रकार से आपका ग्रुप डिलीट होने की बजाय वो किसी और को एडमिन बनाने के लिए रिक्वेस्ट भेजेगा, तो ग्रुप आपका डिलीट नहीं होगा। दोस्तों अब ये सारे मेंबर्स डिलीट हो गए हैं, केवल आपका अपना बचा हुआ है। तो इसके लिए आप सबसे पहले दोस्तों बैक जाइए, जहां मेंबर्स है, मेंबर्स के बगल में एरो का बटन दिया हुआ है लेफ्ट जाने का, आप उस पर क्लिक करिए और उसके बाद एक और क्लिक करिए। इस पे मेन ग्रुप में ग्रुप के मेन पेज में आप आ चुके हैं। फिर दोस्तों एडिट के नीचे जो एरो का बटन है, या यूँ कहें कि टेस्ट ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स के आगे जो एरो का बटन दिया हुआ है, इसमें आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इसमें एक ड्रॉप डाउन ओपन होगा और उस ड्रॉप डाउन में आपको ऑप्शंस होगा कि आप लीव, सबसे नीचे ऑप्शन आपको दिखेगा लीव ग्रुप, तो लीव ग्रुप में आप क्लिक करेंगे और दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन भी दे रहा है, do you want to give up your admin privileges and leave the test group फॉर फ्रेंड्स। तो कहने का मतलब ये है कि अगर आप ग्रुप छोड़ना चाहते हैं तो आपके एडमिन के प्रिविलेजेस से दूसरे को देगा, लेकिन दूसरा कोई है ही नहीं इस ग्रुप में, इसलिए किसी को देने की स्थिति नहीं बनेगी। इसलिए सीधा लीव ग्रुप आप जैसे ही करेंगे दोस्तों तो ये ग्रुप में ऐसे लीव जैसे हो गया है। तो दोस्तों ये ग्रुप अभी ये डिलीट हो जाएगा, थोड़ा टाइम लगता है इसको डिलीट होने में। हम लोग थोड़ा इसको बाहर चलते हैं, फिर एक बार देखते हैं कि अभी डिलीट हो गया है नहीं हुआ है। तो देखो दोस्तों ये डिलीट हो चुका है, अब इसमें ये नहीं आ रहा है। अगर इसमें सर्च भी करें हम तो टेस्ट ग्रुप जो हमने बनाया था वो अब इसमें नहीं आएगा। तो फ्रेंड्स ये एक तरीका होता है कि ग्रुप्स को डिलीट करने का, सबसे अच्छा तरीका यही होता है, नहीं तो ग्रुप आपका बना रहता है। अगर आप केवल मेंबर्स उसमें बने रहते हैं और एग्जिट करते हैं तो ग्रुप बना रहता है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपने ग्रुप को परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं। So thank you very much for watching this video.